नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the Public Matter में और मैं हूं आपके साथ प्रियंका। तो चलिए बड़ी खबर के साथ शुरुआत करेंगे।
क्रिकेट व इंडिया टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी पत्नी साक्षी व बेटी संग पंतनगर एयरपोर्ट पहुंचे। उनके साथ उनके कई दोस्त भी पहुंचे। महेंद्र सिंह धोनी एयरपोर्ट में लगभग आधा घंटे रुके। इस दौरान धोनी ने कर्मियों के साथ फोटो भी खिंचवाई। इसके बाद महेंद्र सिंह धोनी पत्नी साक्षी व बेटी और दोस्तों के साथ nainital के लिए रवाना हो गए, जिसके बाद भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी अपनी पत्नी और अन्य दोस्तों के साथ बाबा नीम करोली महाराज के दर्शन करने के लिए पहुंचे। इस दौरान धोनी की पत्नी साक्षी ने सोशल मीडिया में nainital की खूबसूरत फोटो और वीडियोस शेयर करते हुए nainital की सुंदरता की तारीफ की। वहीं आपको बता दें, इस दौरान पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी अपने पैतृक गांव अल्मोड़ा के सालम स्थित ल्वाली पहुंचे। महेंद्र सिंह धोनी पत्नी साक्षी और बेटी और अपने दोस्तों संग अपने पैतृक गांव हैं। गांव पहुंचने पर ग्रामीणों ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस दौरान महेंद्र सिंह धोनी ने पत्नी साक्षी और अपने दोस्तों के साथ मंदिर में पूजा अर्चना भी की। पूर्व कप्तान के पहुंचने पर अल्मोड़ा में खुशियों की लहर दौड़ पड़ी है। पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी 20 साल बाद अपनी पत्नी साक्षी और अपने दोस्तों के साथ जैसे ही गांव पहुंचे तो इस दौरान उनकी झलक पाने के लिए प्रशंसकों की टीम जुटी रही। क्रिकेटर व इंडिया टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी इससे पहले 2003 में गांव आए थे। ग्रामीणों ने धोनी के साथ सेल्फी ली और धोनी शाम को कौसानी के लिए रवाना हो जाएंगे। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक 19 नवंबर को उनकी पत्नी साक्षी धोनी का जन्मदिन है और उसके लिए इस खास दिन को सेलिब्रेट करने के लिए पूर्व भारतीय कप्तान nainital पहुंचे। वहीं साक्षी ने भी अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि बर्थडे वीक।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर the Public Matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए the Public Matter. नमस्कार।
क्रिकेट व इंडिया टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी पत्नी साक्षी व बेटी संग पंतनगर एयरपोर्ट पहुंचे। उनके साथ उनके कई दोस्त भी पहुंचे। महेंद्र सिंह धोनी एयरपोर्ट में लगभग आधा घंटे रुके। इस दौरान धोनी ने कर्मियों के साथ फोटो भी खिंचवाई। इसके बाद महेंद्र सिंह धोनी पत्नी साक्षी व बेटी और दोस्तों के साथ nainital के लिए रवाना हो गए, जिसके बाद भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी अपनी पत्नी और अन्य दोस्तों के साथ बाबा नीम करोली महाराज के दर्शन करने के लिए पहुंचे। इस दौरान धोनी की पत्नी साक्षी ने सोशल मीडिया में nainital की खूबसूरत फोटो और वीडियोस शेयर करते हुए nainital की सुंदरता की तारीफ की। वहीं आपको बता दें, इस दौरान पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी अपने पैतृक गांव अल्मोड़ा के सालम स्थित ल्वाली पहुंचे। महेंद्र सिंह धोनी पत्नी साक्षी और बेटी और अपने दोस्तों संग अपने पैतृक गांव हैं। गांव पहुंचने पर ग्रामीणों ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस दौरान महेंद्र सिंह धोनी ने पत्नी साक्षी और अपने दोस्तों के साथ मंदिर में पूजा अर्चना भी की। पूर्व कप्तान के पहुंचने पर अल्मोड़ा में खुशियों की लहर दौड़ पड़ी है। पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी 20 साल बाद अपनी पत्नी साक्षी और अपने दोस्तों के साथ जैसे ही गांव पहुंचे तो इस दौरान उनकी झलक पाने के लिए प्रशंसकों की टीम जुटी रही। क्रिकेटर व इंडिया टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी इससे पहले 2003 में गांव आए थे। ग्रामीण ने धोनी के साथ सेल्फी ली और धोनी शाम को कौसानी के लिए रवाना हो जाएंगे। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक 19 नवंबर को उनकी पत्नी साक्षी धोनी का जन्मदिन है और उसके लिए इस खास दिन को सेलिब्रेट करने के लिए पूर्व भारतीय कप्तान nainital पहुंचे। वहीं साक्षी ने भी अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि बर्थडे वीक।